नमस्कार दोस्तों एको नई वीडियो में स्वागत है मेरा नाम है विनोग तो अभी आप पिछले कई दिनों से देख रहे हैं हम लोग धान की ठ्रेसिंग कर रहे हैं यह 18.86 है जो कि हमने जून के आखरी सप्ता से लेकर जुलाई के पहले सप्ता के बीच बीच में लगा ली थी तो अभी इसमें आप देखोगे के हमारे पास एक या दो दिन की ठ्रेसिंग और बच्ची है थोड़ी सी कटाई बच्ची है उसके बाद यहां से हो जाएंगे टोटली फ्री ठीक है और जैसे यहां से फ्री होंगे तो हमारी जो पीवी बन हमने लगा रखी है वो भी ऑ यह बतर उसमें घिराई करनी है तो आखरी तक पानी गिरा गीला बहुत था तो वैसी बतर नहीं आई है कि आप कल्टिवेटर से कर दो घिराई तो उसके लिए हम लेके चल रहे हैं कि आप बल्राम हल वसंद्रा किफ्चियन से हमने मंगा था पिछले साल और बहुत बढ़ि हैं चाहें तो कोई सा भी ले जाएं लेकिन स्पेशली चूँकि यह नया है मात्र 50 या 54 गंटे मैं आपको दिखा देता हूं उतना ही चला है इसी के लिए हम 59 अवर्स हो चुके दो 69 गंटे हो चुके और जब यह 50 हुए थे तब हमने इसकी सर्विस भी कराई थी तो पहली स दूसरी सर्विस के लिए उतना चलाना पड़ेगा तो इस ट्रैक्टर से हम घिराई करना है क्योंकि कीचण को काम है नहीं तो टूइल ट्रैक्टर बढ़ियां काम करेगा इसलिए हम सौराज को लेके चलना है तो मिना देरी करे निकालते हैं बल्रा महल लगाते हैं और तो दोस्तों सामने यह रखा हुआ हमारा बल्राम हल जो कि हमने वसंद्र कृष्चियंत्र से मंगाय था और यह रखे रखे ही ऐसा हो गया गंदा सा यह देखलो आप वसंद्र कृष्चियंत्र की ब्रांडिंग हो रखी यहां पे और इनकी संपख डिटेल में आपको देदूंगा डिस्क्रिप्शन में और कॉमेंट में मिल जाएगी यह दो को एल शेप में इसकी होती है जैसे बल्राम दाओ जो रखते थे ना बगवान बल्राम तो वैसा ही हल है इसलिए इसको बल्राम हल कहते हैं और एक और डिजाइन होत है और यह भी मलब बल्राम यह है जैसी जाओ वैसी ताकत लगा दो कोई फरक नीपड़ता है आर सी पे हमको इसकी फिप्टी एक भाई ने कॉमेंट भी करके पूछा था कि आर सी पे इस पे कितने एच्पी लिखके दिया है तो भी यह यह ना आर सी पचास एच्पी लिखक लेकिन अभी यह कम नीपड़ता खास कलकर ट्रॉली और गिराई जैसे मामलों में तो यह कभी कम नीपड़ता पहले इसको लगाओ यहां से तो उठा तो पाओगे ना यह थोड़ी ना उठाएगी तो भाई साब यह जो दिन देख रहे हो ना अभी ना भेंकर वाली धूप पढ़ रही है और इतनी समचमाजी दूपर मुझे काला चश्मा भी लगाना पढ़ रहा है और शाम जैसे होगी ना ठंड लगने लगेगी तकड़ी वाली तो अभी जो कुछ दिन पर जब तक बोनी होगी ना ऐसा ही चलेगा दिन में भेंकर वाली गर्मी लगेगी और या सब तरह के चश्में बनवा रखे हैं जो कि संग्लासेज भी हैं पाउर ग्लासेज भी हैं तो बदल बदल के पहनता रहता हूं तो थोड़ा लगता बाकी मेरे को आँखे पर सच में मतब बिना चश्मे के दिखाई में ज़दा ठीक से इसलिए पहनता हूं बाकी हमारा स अब आप रोक के देख लो जारा लीचे रखना जितनी उतारी दूती कर दी चलो खेट पर ले चलो अभी तो सही देख रहा है कि अगा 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 कि अगा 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 incompetव सप्पूर्दाश्ट श्मने जंग सिर्फजश झाई गिंप गज जहाँ है कि अगा行了 प्रवाइट रेक्टर पीछे और हम आगे हैं बाइक से और आपको बनाते हैं वल्रावल की ताकत और यह हमारी बलेक बल्रावल तो दोस्तों ये वाले खेट वो है जहां पर आपने देखा था में रीपर से सबसे बेले कटाई शुरू करी थी सबसे पहली कटाई करी थी और इतों हो चटक भी गए हैं इतनी वतर इसमें आ चुकी है तो भाई शुरू करते हैं गिराई बस ये चोड़ना पड़ेंगे इन में इदर उदर करना पड़ेगा इसको और अब देखते हैं कि हमारे सौराज आट सो पच्पनैफी कितनी दम लगा पाता है और अगर हम कल्टिवेटर की बात करें तो इनका कल्टिवेटर काफी अच्छा है मतलब बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है नॉर्मली आप देखोगे ना तो दो पाइपों पर ही मिलते हैं इसमें तीन पाइप दी हुए है मतलब काफी अच्छी सपोर्ट दी है जूले में भी देखोगी तो तीन पत्ते दे रखते हैं तो बहुत ही बढ़िया जो है यहां पर दे रखता है और आप हमारे आट सो प अच्छा बर्या है जो अच्छा बर्या है ताइंस अहीं मिला ली ती उपर नीचे चलाओ अच्छा बर्रा है बस और कोई दिक्कत निए और नीचे कूप गीला निकल रहा है और यहां पर आपको दिखाता हूं तलाब जिसमें है मचलिया इसी तलाब का पानी रिस्ता है उस तरफ जिससे हो जाती है कीचर यह उपर ही तह रही है यह मेरे को देखके अंदर गुजगी मुंडी उपर ही थींगी कितनी सारी मचलिया है उपर मुह निकालके बैठी और कुछ मचलियां वहां पर हैं वह तो यह बुलबुले नहीं है यह मचलिया है और उस तो इस तलाब मेना थोड़ी बहुत सारी मचलिया है और बहुत बड़ी-बड़ी है अभी पूछते हैं कौन से गयर में चल रहा है और क्या इससे टेड चल पाएगा अधिक प्रेट निफ्टात हुए यह से आसान नहीं है मेल को तोड़ना तो कौन से गयर में चल रहा है मीडियम पहला और तेडी चल पारा अचा सिलिप मारेगा ओके चल दूसरे में करके दे मेडियम के दूसरे में बजन कम होने कारण स्लिप मार रहा है बस यह दिखता है अब एक दो फेरा मैं चला के देखता हूं एक फेरा में चला लूँ है ना तो दोस्तों एक फेरा चलाएंगे तो गाइज बारत हुदा सो के आर्पियम के चल रहा है मीडियम के दूसरे में क्यों इसकन का बारत हुद्यों पारता है मीडियम के चलाएंगे पुद्यों ठाव़के द्वद्यों पेस्दाब है प्रड़ प्रवस्ट प्रवस्ट यहाँ नहाँ झाल कर दो दो प्रेज़ कर दो बैड में थारा सिलो कर लिया थै अपतोरे लेंग प्रीया ना इसको आर्बान हम रेद हे ना तो इसको यामने भी नचना राई दो बाई इसको खालिया कर दो किस्का कण देम राऊ दूस्रे वा फड़िया करता है आर्बास अख को आप से खेंग तो गाइज अभी कमस्कम चार-पांच फेरे जो है मैंने लगा दी है और कल्टिवेटर सेट नहीं था उससे तो मीडियम के पहले में चला रहा था दीर दीर है अब जो है मीडियम के दूसरे गैर में अच्छे सा चल रहा है बढ़िया स्पीड में ठीक है तो यह धेर के इस त नहीं है चौदा के टायर है और इतना बड़ा यह नौ टाइंस का चार आगे हैं पांच पीछे नौ टाइंस का बड़ा साड़े साथ फिट का कल्टिवेटर कितनी आसानी से चला बारा है यह ट्रेक्टर और आर्सी के साब से पचास एच्पीए बड़िया गहरा ही लेके चल रहा है मुझे इस कल्टिवेटर की खास बात यह लगी इसकी जो टाइंस का डिजाइन है ना वो बहुत यूनीक है तो पीछे की साइड आप देखो गे ना थोड़ा सा कर्व में है मतलब उस तरफ जुकी हुए जब यह नीचे चलती है तो ऐस अब यह लग रहा है यह पीछे की तरफ फिचा गई हो तो यह इसकी डिजाइन ही ऐसी है और उसका जो कुसिया है जो नीचे चलता है वह अभी देखो आप बिल्कु सारे कि सारे लेबल में है कितना भी मतलब असंतुलेत या कैसा भी खेत हो और दो कितनी बड़िया जैसे अभी आप देखो गे ना यहां पर तो यह जितनी आवशक्ता है इसमें अब क्या थोड़ी से हवा लग जाएगी ना तो रोटर वेटर चला देंगे तो यह मिट्टी बैठ जाएगी दीमे तो निकलेंगे ही और इसमें बहुत छोड़े डीमे निकल रहे हैं बल्राम होना है जो भी करना है रोटर वेटर चलाने के बाद यह आधी रहे जाए गहराई बड़ियां पलेवार हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं है और हमारे खेतों में भी हम जैसे यह कट जाएगी और बतर आएगी तो यही चलाएंगे क्योंकि इसमें पंजी या कुछ और तो कूछरे कहते हैं कल्टिविटर होता है जो ट्रेडिशनल क्लासिक कल्टिवेटर जोषको सद्यों से यूज़ कर रहे हैं वह उसकी पांस इसको पर से फिसल जाती और रसक्टर बेसे जाता ही नहीं और गर बैड गया नीचे तो फिट्रेक्टर उसको खीजनी पाता क्योंकि उसको बहुत लंबी चौड़ी जगा जो की करी इसमें क्या होता है मिट्टी में इस समय धान में इतना ज्यादा पानी भरा रहता है ना लंबे समय तक तो यह मिट्टी बहुत कठोर हो जाती है और एक राउंड लगा के तो को ड्रेक्टर आ गया है वापिस इसका तो मस्त है यार ऐसा लगता मतब मज़े ही आ गया है क्या चलता है तो भाई आपको इस कल्टिवेटर की बल्रा महल की बिल्ड क्वालिटी कैसी लगी मुझे जुरू बता ना और इसमें कोई मेंटरेंस वाला तो कोई लखड़ा है नहीं बस पांसे हैं जो की समय के पलट के लगा लो लोस तो पीछे हमारा ट्रेक्टर और इसकी आवाज सुनो यार क्या खंखनाटे दार आवाज आरी मज़ेगा यार बहुत ही शांदार खेती करने का स्की वाजा तो सुराज के सांथ ही है लेकिन और ट्रेक्टरों को भी कम नहीं समय लखी है तब ही अपने अपनी श्रणी में अबल है कुछ लोगों को सुराज पसंद आता है किसी को जॉन्दियर पसंद आता है किसी को कुछ हमारे पास सब हैं सब पसंद है हम हम सोच रहे हैं कि मैसी की तरफ भी जाएं जाएंगे एक दिन के दूप देने के बाद इसमें रोटावेटर चलाएंगे और जो उसके बाद कर देहींगे पहले ब्र electr admissions पहले सबद्रक्रण भाद है कि मैड लगा रहा है मैड मैड से लेkiem आय 성ador है और भाट दो टो तो अधर से लेके तो आजाए ड़े आप Settings लेकाण टोड़ा कम ऐसा है अरुन होता तो कुछ बताना नहीं पादा लेकिन उसकी सिफाक से आज से तबीत खराब होगी तो इसको एड़िए कराना पला पाता नहीं क्या है उसकी बॉड़ी ना फीक से नपर गोगों से लाइनिंग आती चाल में चार पांच बार उसकी तबीत खराब होती हो और एक दम तो दोस्तों अभी हम नीचे वाले में चला रहे थे उपर आने के लिए रास्ता नहीं था तो घूम के आना पड़ा यह आ गया ट्रेक्टर और अब यहां से जाना पड़ेगा तब मैंने एक वीडियो दिखाई थी जहां पे त्रेसिंग चल लेई थी तब भी यहीं से रास यह देख हो गाईस इतनी शांदार गिराई हो रही है तो दोस्तों हमारे सौराज 855 से गिराई चल रही है जिसमें बल्राम भल भी चल रहा है और ऐसी सूकी जगाओं पे यही चल पाता है मतलब करी जमीन पे और सूकी से मतलब नहीं है सूकी छेतर में तो कल्टिवेटर बहुत अच्छा चलता है बहले पानी गिराओ या नहीं तो आपको घिराई करके पलेवा करके ही बोनी करनी चाहिए और मैं हमेशा इसी चीज के समर्थन में रहता हूँ कि पलेवा करके तब ही अच्छा जमता है क्योंकि अगर एक बार बोनी फैल हो गई ना तो आप कितना कुछ भी कर लो दुबारा जमती ही नहीं है वो साल आप एक पाइप मंगबाया है पीवी सी का वो पाइप दिखाएंगे जब पलेवा करेंगे कि आपके कम से कम बजट में लंबी लाइन से कैसे पानी ला सकते हो अब यहां पर नदी से पानी आदा तो हम नदी से पानी लेके आएंगे बहुती सस्ती जोबार से तो हम आने वाली वीडियों बताएंगे उसके लिए बने रहो पसंद आईए तो लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो फेस्बुक को देख रहा है फॉलो कर लो और हमारे इंस्टाग्राम को भी फॉलो कर लो बताते रहेंगे